तो साइंस का एग्जाम बस अब आने ही वाला है। तुम्हारे one of the hardest exam अब जा चुके हैं, मैथ्स चला गया, अब बस अब साइंस भी चला जाएगा। तो आज के इस वीडियो को देखने के बाद जो साइंस में तुम्हारी दिक्कत है कि कहाँ से क्वेश्चंस आएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कहाँ से ढूंढूं, नोट्स नहीं मिल रहे हैं, मैंने साल भर बनाया भी नहीं है, वो सारी दिक्कत दूर हो जाएगी। और ऐसा नहीं है कि तुम्हें बुक पर बुक पकड़ा दूंगा मैं कि पढ़ते रहो पढ़ते रहो। एक बेस्ट क्वालिटी नोट जो कि तुमने सोशल साइंस के लिए भी देख रखे हैं और बाकी पिछले हर सब्जेक्ट के लिए देख रखे थे ये थ्री आवर्स फाइव आवर्स वाले वीडियोस में, वैसा ही तुम्हें बेस्ट कंटेंट मिलने जा रहा है साइंस का भी। तो अगर अब तक कॉपी नहीं बनाए हो और पढ़ना है, वन शॉट वीडियोस देखने हैं, कुछ पता नहीं है कि क्या लिखूं क्या नहीं, तो ये वाले पीडीएफ, ये वाले मटेरियल तुम्हारे लिए बेस्ट हेल्पफुल रहेंगे। थोड़ा सा छोटा सा ही बस ये वीडियो है, थोड़ा सा ध्यान से सुन लो, अपने दिल को काबू करके इस पूरे वीडियो को देख लो, जिससे कि सारे तुम्हारे जो भी दिमाग में क्वेश्चंस हैं वो सब क्लियर हो जाएं और तुम्हें पूरा पाथवे पता चल जाए कि आखिर तुम पांच घंटे में अपना पूरा सिलेबस कैसे कंप्लीट करोगे। ठीक है, ग्रेट। अगर अब तक कुछ भी नहीं पढ़ रखे हो तो पासिंग मार्क्स आ ही जाने हैं, आराम से अच्छे खासे नंबर ले आओगे। लेकिन अगर पढ़ रखे होगे तो ये तुम्हारे लिए एकदम रामबाण की तरह बहुत ही हेल्पफुल चीज रहेगी। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, ठीक है, ग्रेट। सबसे पहली चीज जो तुम लोगों को मिल रही है वो है यहां पर नोट्स, शॉर्ट नोट्स। सत्रह पन्ने हैं बस उसके, और फिर हर चैप्टर दो दो पन्नों में ही निपट चुका है। ठीक है, हर चैप्टर दो दो पन्नों में, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, ये ओम्स लॉ वगैरह ये सब दिमाग में नहीं रहता ना कि इसकी डेफिनेशन क्या थी, फॉर्मूला क्या था, ये सब तुम लोगों को उस नोट्स में मिल जाएगा। मतलब वो ऐसे नोट्स हैं कि सत्रह पन्नों को अगर एक बार देख लोगे तो एग्जाम में ऐसा कोई चीज नहीं रहेगा, कोई टॉपिक नहीं रहेगा जो तुमने देखा ना हो, सब अच्छे से क्लियर हो जाएगा। बहुत ही क्रिस्प नोट्स हैं, कोरे कागज वाले नोट्स इस चैनल पर कभी नहीं मिलते हैं कि सफ़ेद सफ़ेद पन्ने पर सब कुछ लिखा हुआ है, प्रिंट किया हुआ है, टाइप किया हुआ है, ऐसे नहीं मिलते हैं। एकदम एनिमेशन के साथ कार्टून स्टिकर्स वगैरह सब लगा के तुम्हारे लिए एकदम रेडी किया गया है, एकदम प्यार से। उसको डाउनलोड कर लेना और उसको एक बार अच्छे से पढ़ लेना। ठीक है, सत्रह पन्ने हैं बस, आराम से पढ़ लेना, कोई टेंशन ना है। नीचे डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट डाउनलोड लिंक मिल जाएगा। करने में तुम्हें इसे कंप्लीट करने में करीब दो घंटे लग जाएंगे, दो घंटे, ढाई घंटे, तीन घंटे मैक्स टू मैक्स लग जाने ये, क्योंकि काफ़ी लंबे नोट्स हैं, मतलब सत्रह पन्ने तो मैं रिवाइज करते करते पढ़ते पढ़ते भी टाइम लग जाएगा। बस अब बीच बीच में अपने दिमाग में ऐसे कहानियां मत बुनने लग जाना, एक साइड से अगर पढ़ना शुरू कर दोगे तो कंप्लीट करने में करीब दो घंटे लग जाने। ग्रेट, तो दो घंटे अपने इसी में हो गए, दो घंटे ढाई घंटे इसी में अपने लग गए। इसके बाद क्या करना है भैया जी, मैंने तो नोट्स पहले से ही अपने रिवाइज करके रखे हैं, मैंने नोट्स भी बना रखे हैं, तो उसकी जरूरत नहीं है मुझे। ठीक है, नहीं ज़रूरत है, कोई बात नहीं, एक बार बस जल्दीबाजी में रीडिंग ही कर लो, याद करने की, प्रिंट करवाने की कोई जरूरत नहीं है अगर तुमने अपने नोट्स भी बना रखे हैं। ठीक है, ग्रेट। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप अपना आता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने का। सब लोग कहते नहीं रहते हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करो, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करो, तो वो भी अब हम लोग करेंगे नेक्स्ट स्टेप में। कैसे करेंगे, तो एक काफी प्यारी सी यहाँ पर तुम्हें वर्कशीट दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नोट्स वाले लिंक है ना, जस्ट नीचे ही तुम्हें वो भी लिंक मिल जाएगी वर्कशीट की।
उसमें हम लोगों ने सातों चैप्टर जो तुम्हारे साइंस के एग्जाम में आ रहे हैं ना, उसके अब तक जितने भी क्वेश्चन आ रखे हैं, PYQs, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इस साल आ सकते हैं, वो सभी क्वेश्चन अच्छे से बनाकर रखे गए हैं और एकदम पीडीएफ में एकदम अच्छे से तुम्हें लगेगा कि क्या गजब चीज़ बन रखी है। उसे एक बार बस रीडिंग मार लोगे तो वो तुम्हारा अच्छे से बन जाएगा, ठीक है। और कुछ करने की जरूरत नहीं है। पढ़ने के बाद हर चैप्टर को रिवीजन मारने के बाद बस वही most important question, previous year question वाली वो रिवीजन शीट एक बार डाउनलोड करके हर एक क्वेश्चन आंसर को एक बार अच्छे से कंप्लीट कर लेना, तो काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। ये दोनों काम अगर कर लेते हो, देखो इस काम को करने में करीब दो ढाई घंटा भी लग जाना है, ठीक है। अगर सत्रह पेज वाले वो शॉर्ट नोट्स, एनिमेशन वाले नोट्स अगर डाउनलोड कर लेते हो और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाले पीवाईक्यू वाले शीट डाउनलोड कर लेते हो, तो करीब पाँच छः घंटे के अंदर तुम्हारा दिमाग में एकदम हर एक टॉपिक घुस जाना है, एकदम घुस ही जाना है। पता है क्यों? क्योंकि लास्ट मिनट में तुम ऐसा कोई भी टॉपिक मिस नहीं करना चाहोगे जो तुम्हारे एग्जाम में आ रहा हो और तुम जल्दीबाजी के चक्कर में छोड़कर चले जाओ। तो ये नोट्स, ये PYQs अगर एक बार बना लोगे, एक बार देख लोगे, तो तुम्हें सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स तुम्हारे आंखों के सामने आ जाएंगे। और पता है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ये पीवाईक्यू वाला जब शीट खोलोगे ना, तो उसमें कई सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जो तुम्हारे टीचर ने ऑलरेडी तुम्हें बता के रखे होंगे कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे बना कर जाना, इसे भूलना नहीं। या फिर प्री बोर्ड में कई सारे क्वेश्चन उसके तुम्हारे मैच कर रहे होंगे। तो काफ़ी आसान है, अच्छे से एक बार इन्हें सॉल्व कर लेना। अब अगर ये भी कर लेते हो, पाँच घंटे के अंदर तुम्हारा पूरा एकदम गजब रिवीजन हो गया। अभी भी मन कर रहा है कुछ करने का तो सैंपल पेपर कर सकते हो। सैंपल पेपर की अगर कोई बुक है तुम्हारे पास उससे कर लो, नहीं डिस्क्रिप्शन में तो मैं कोई अच्छी बुक का तुम्हें पीडीएफ प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। बस इतना काम कर लोगे सब कंप्लीट हो जाना है और कोई टेंशन नहीं है, पूरा चैप्टर एकदम अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। अब थोड़ा सा बात उस पर करते हैं कि भैया दिमाग नहीं लगता है मेरा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जब मैं शीट देख रहा हूँ तो मेरे दिमाग में नहीं जा रहा है, मैं याद नहीं कर पा रहा हूँ, मुझे नहीं पता चल रहा है फिजिक्स का ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व हुआ है। तो उसके लिए भी तुम्हारे लिए यहाँ पर एक अच्छा काम करके रखा गया है। देखो मुझे पता है कि बीच बीच में तुम्हारे तुम्हारा दिमाग इधर उधर चला जाता है, तुम फोकस नहीं बैठा पाते हो या फिर क्वेश्चन का आंसर जो लिखा रहता है वो समझ नहीं पाते हो। साइंस सही है ऐसी चीज़, अपना सोशल स्टडीज़ थोड़े है कि एक बार रीड कर लोगे तो पूरी कहानी समझ में आ जाएगी। तो कुछ चैप्टर्स तुम्हारे ऐसे होंगे ही जिनकी तुम्हें कहानी नहीं पता है, जिन जिनका तुम्हें कॉन्सेप्ट नहीं पता है, साइंस के कुछ मतलब ऐसे चैप्टर्स होंगे ही। तो अब क्या करो, तो अगर थोड़ा बहुत दिमाग में आ रहा है, पल्ले पड़ रहा है, तो वन शॉट वीडियोस देख सकते हो। इस चैनल पर भी वन शॉट वीडियोस अवेलेबल हैं या फिर यूट्यूब पर भी किसी से भी देख लो, कोई टेंशन नहीं है। अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तो उसके लिए ना तुम्हें हर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। वो जो शीट बनाकर तुम्हें दी गई है ना डिस्क्रिप्शन में, जो मैं डाउनलोड करने के लिए बोल रहा हूँ सातों चैप्टर की, उसके सातों लिंक तुम्हें मिल जाएंगी डिस्क्रिप्शन में। वही सेम क्वेश्चंस एकदम अच्छे से कॉन्सेप्ट समझा समझा कर करवाए गए हैं। तुम डिस्क्रिप्शन को बस ओपन कर लेना, फ्री में तुम्हारा ओपन हो जाएगा। सात लिंक रहेंगी, सातों चैप्टर के स्पेशल क्लासेस की लिंक है, वहां से जाकर उसे आराम से ओपन कर लेना, वो ओपन हो जानी है, ठीक है।
सारी क्लासेस फ्री हैं। जो चैप्टर नहीं समझ में आता है उस चैप्टर का जाकर वहां पर लिंक खोलो और 1.5x 2x पर करके तुरंत देख डालो उस चैप्टर का पूरा वीडियो, जिससे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उस चैप्टर के बन जाए, ठीक है। कुछ चैप्टर्स होते नहीं है, सातों चैप्टर में तुम्हारे तीन चार चैप्टर ऐसे होंगे जो तुम्हें नहीं पल्ले पड़ते हैं, जो नहीं समझ में आता है, जो पढ़ के नहीं समझ पाते हो, तो उनके वीडियोज देख सकते हो, PYQs most important question वाले। बस कहानी सेट है अपनी। जो चैप्टर आ रहा है उसका तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तुम्हें मिला ही हुआ है, जो नहीं आ रहा है उसके देख लो वीडियोस, नीचे डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक है, सातों चैप्टर के लिंक है, आराम से इसको देख लेना, ठीक है। और सब फ्री है, ठीक है, कोई भी पैसा ना लग रहा है तुम्हारा, कुछ नहीं करना है तुम्हें, बस डिस्क्रिप्शन के लिंक से एक बार देख लेना अगर नहीं पढ़ रखे हो तो। अगर समझ में आ जा रहा है तो क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो, पाँच घंटे में पूरा चैप्टर निपटाओ, सिलेबस निपटाओ और सो जाओ ना, क्या दिक्कत है। लेकिन अगर कोई दिक्कत है, तुम्हें नहीं समझ में आ रहा है कोई चैप्टर, तो उसके वीडियो देख सकते हो, नीचे आराम से दिया गया, डिस्क्रिप्शन खोलोगे अच्छे से पता चल जाएगा, ठीक है। ग्रेट, तो जाओ अभी जस्ट डाउनलोड कर लो और कोई टेंशन नहीं। अब एक और छोटी सी इंफॉर्मेशन, इतना सब तो हो गया, लेकिन भैया ये वन डायग्राम कैसे बनेंगे, कंफ्यूजन होती है, एक्टिविटीज़ से कौन से क्वेश्चन आते हैं वो भी कंफ्यूजन हो रही है, तो उसके लिए क्या करें? तो उसके लिए क्या कर सकते हो ना, सब्सक्राइब कर सकते हो। सबसे इजी चीज़ है सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि उसमें तुम्हें, मुझे पता है कि तुम अभी खोजने जाओगे गूगल वगैरह पर तो कंफ्यूज हो जाओगे, इसी वजह से एक शीट मैं बना रहा हूँ, शाम तक तुम लोग को वीडियो मिल जाएगा All activities in one shot का और all diagrams in one shot का। एक बार उसको आराम से देख लेना, ठीक है, उस वीडियो को एक बार आराम से देख लेना और बस उसको बना लोगे तो ये जो अजीब टाइप के क्वेश्चंस नहीं आते हैं वो सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे, जो सिलेबस से हट के कुछ रहते नहीं है एक्टिविटीज़ वाले या फिर डायग्राम वाले, वो सब बन जाएंगे, उसका कोई टेंशन नहीं है, ठीक। बाकी जाओ रिवीजन करो, पढ़ाई करो, पूरा अपना चैप्टर कंप्लीट करो। और क्या, एक और वीडियो मैं बनाने की कोशिश करूंगा कि जिससे तुम्हारा एक बार फाइनल रिवीजन भी हो पाए, क्योंकि अभी तुम्हारे पास थोड़ा समय बाकी है एग्जाम से पहले, तो मैं कोशिश करूंगा कि कुछ ऐसा बन जाए जो तुम्हारा एक डेढ़ घंटे में ही पूरा रिवीजन करवा दे एक और बार अच्छे से, इससे भी कुछ शॉर्ट फॉर्म, तो उसकी मैं कोशिश करूंगा। लेकिन अभी टाइम है तो इसको अच्छे से कंप्लीट करो, सत्रह पेजेस को नोट पढ़ो अच्छे से, रिवाइज करो, याद करो, प्रिंट करवा सकते हो प्रिंट करवा लो, सात चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रीवियस क्वेश्चंस करो और बस अपना पूरा सिलेबस अच्छे से कंप्लीट करो। अगर इतना कर लेते हो, पाँच छः घंटा लगेगा, शांति से बैठकर कर लेते हो, तो साइंस के एग्जाम में फुल नंबर आने ही हैं। देखो मैंने भी साइंस का एग्जाम दे रखा है तो एकदम ट्रस्ट कर सकते हो तुम, काफ़ी गजब के क्वेश्चंस आते हैं, काफ़ी ईजी क्वेश्चंस आते हैं। बस नीचे वाले जो नोट्स हैं, जो मटेरियल्स हैं, उन्हें डाउनलोड करके एक बार पढ़ लेना, बहुत ही अच्छे नंबर आ जाएंगे। और सब्सक्राइब करके ये जो घंटी रहती है उसको भी दबा देना, जिससे कि नोटिफिकेशन भी आ जाए। सब्सक्राइब कर लियो, घंटी नहीं दबाए हो तो क्या फ़ायदा, तो घंटी दबा लेना, अगर नहीं दबाए हो फिर भी दबा लेना, ठीक है। ग्रेट, तो बस इस वीडियो को बंद करते हैं, मिलते हैं शाम को, कोई अगर एक छोटा सा वीडियो बन पाएगा, बेस्ट ऑफ लक अभी से ही मैं कह दे रहा हूँ, अगर नहीं बन पाता है तो बेस्ट ऑफ लक मैं कह दे रहा हूँ, वरना मैं दो तीन मिनट का एक वीडियो बनाने की ट्राई करूँगा। ग्रेट, तो इस वीडियो को अब बंद करते हैं। Thank you so much for watching, और बस पढ़ लो, और क्या, एग्जाम में तो फुल नंबर आने ही है। ग्रेट।